Hello my beautiful people, कैसे हो आप सब? I hope आप सब एकदम मझे में होंगे सर्दियों की दिनों में आप भी facial करवाने से डर रहे हो क्या? या तो आपको कोई chemical suit नहीं करता है? No tension, don't worry. क्योंकि आज मैं आपकी लिए ऐसा home remedy वाला face pack लेके आई हूँ जो लगाते ही आपकी skin एक दम bright, tight और younger लोग देगी जी हाँ friends, ये face mask को लगाने के बाद आपको यकिन नहीं होगा कि जो glow 1000 रूपे के facial से आता है, वो सिर्फ 2 रूपे से बनाए हुए face mask से भी आ सकता है जी हाँ friends, आपको यकिन नहीं आता है, ये remedy आप भी जरू से try कीजिए और फिर मुझे आके comment में बताए, तो friends, समय को बरबाद ना करते हुए चलिए सुरू करते हैं face mask बनाना face mask बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक चम्मच बेसन लेना है और उसमें दो रूपी वेला coffee का सेसे ऐड़ करना है बेसन में coffee को ऐड़ करें उसके बाद हम यहाँ एक चम्मच हनी यानि के सहद ऐड़ करेंगे फिर उसमें 3-4 बूंदे नेंबू की ऐड़ करें निम्बू हमें ज्यादा इस्तिमाल नहीं करना है क्योंकि ठंडी के दिन चल रहे हैं फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले मिक्स करना थोड़ा हाट रहेगा लेकिन दीरे दीरे ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा देखिए इस तरह से ठीक पेस्ट रेडी करें फिर फ्रेंड्स में इसका आपको रिजल्ट भी दिखाऊंगी लाइव प्रूफ भी आप देख सकते हैं कि स्कीन में कितना फर्क आ जाएगा और स्कीन एकदम ग्लासी और ग्लोइंग हो जाएगी तो वीडियो में अंतक बने रहेगा इस तरह से फेस मास्क को अपने चेहरे फेस को थिक लगाएं देखे इस तरह से फेस मास्क को पूरे फेस पर लगा लेना है फिर इस फेस मास्क को सुकने दे सुखने में 15-20 मिनिट का समझ लगेगा प्रम स्षटा James सुखने के बाद इसे लेकिन यह इतना हाड हो जाएगा ना कि पेपर से चुटे इसके लिए हमें फेस को बोश करना है आप देख सकते हैं यहां मैंने फेस को बोश कर लिया है वाव एकदम ग्लोइंग स्कीन हो गई है सच में यह रेमेडी मेरी सबसे फेवरिट रही है जो एकदम ग्लोव देता है फ्रेंड्स यह आप जरूर से ट्राय कीजिएगा और 100% आ करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई टेक केर